नमस्कार, जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका Santosh Santoshi. चैत्र नवरात्रि का शुभ आरंभ हो चुका है, नए संवत का शुभ आरंभ हो चुका है और शोभन नामक यह संवत हम आप अब आगे लेकर चलेंगे। संवत नंबर है 2080। हम सब का नववर्ष हम सब के जीवन में शुभता दे, शुभता का पर्याय बने, उत्तम स्वास्थ्य से हम सबको सुसज्जित करता रहे, सुसिंचित करता रहे। परमपिता परमेश्वर माँ जगत जननी से हम ऐसी प्रार्थना करते हैं। N27 Bhakti के समस्त दर्शकों को भी नववर्ष, हिंदू नववर्ष, नव संवत्सर का हार्दिक शुभकामना। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। चैत्र माह शुक्ल पक्ष प्रतिपदा तिथि, शोभन नामक संवत्सर का आरंभ, चैत्र नवरात्र का आरंभ, चंद्रमा मीन राशि में। आज गुड़ी पड़वा पर्व भी होता है और नक्षत्र रहेगा उत्तरा भाद्रपद दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट तक। तदुपरांत रेवती योग रहेगा आज का शुक्ल सुबह नौ बजकर सोलह मिनट तक। इसके बाद ब्रह्म योग का शुभारंभ। तदनुसार दिनांक 22 मार्च दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा दोपहर 12 से एक बजकर तीस मिनट तक और गुलिक काल का समय रहेगा प्रातः दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक। राहु काल नए और शुभ काम के लिए त्याज्य है, गुलिक काल ग्राह्य रहेगा। आइए शुभारंभ करते हैं आज के शुभ राशिफल का और बताएंगे प्रत्येक राशि वाले मां शैलपुत्री के लिए आज क्या अर्पित करें जिससे उनके जीवन में शुभता का पर्याय बने, शुभता का आगमन हो। इसके अलावा बताएंगे आज रात कौन सा वो खास समय है जब आप कुछ शुभ मनोकामना मांगें मां शैलपुत्री से और किस प्रकार से मांगना है इसकी भी जानकारी हम कार्यक्रम के दौरान देंगे। तो बने रहें हमारे साथ। कार्यक्रम को अपने मित्रों से भी साझा कर सकते हैं, SHARE कर सकते हैं, जिससे उन सब के जीवन में भी शुभता का आगाज हो, आरंभ हो। आइए शुरुआत करते हैं आज के भविष्यवाणी का।
माँ शैलपुत्री के इस खास मंत्र से अपने आप के मन को, अंतरात्मा को हम लोग अभिसिंचित करते हैं। या देवी सर्वभूतेषु माँ शैलपुत्री रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। अब आज का भविष्य फल। मेष राशि, पढ़ाई में आज खूब मन लगेगा, रुके कार्यों को गति प्रदान करेंगे। व्यापार अनुकूल चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या आज कदापि नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ दिव्य अनुभूतियां होंगी। आज कार्य क्षेत्र में मन खूब लगेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने के लिए प्रयास तेज करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन आज बहुत अनुकूल है। पति पत्नी के बीच तनाव को कम करने का प्रयास सार्थक होगा। लव लाइफ में कुछ प्रतिकूलताएं रहेंगी। दोपहर के बाद की स्थिति को संवारने का प्रयास तेज करना पड़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन, आंख और शुगर की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए मेष वालों को? माँ शैलपुत्री को आज अपने हाथों से गुड़ और काले तिल अर्पित करें प्रसाद स्वरूप, और वही फिर ग्रहण भी करिएगा। सुबह, दोपहर, शाम जब भी आपको पूजन करना है, आरती शाम की करनी है, प्रसाद यही रहेगा। हर राशि वालों को बताएंगे आज प्रसाद क्या अर्पित करना है माँ की उस दिव्य शक्ति को जिसका नाम है शैलपुत्री को। शुभ रंग आज आपके लिए ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत छाछठ। वृषभ राशि, मानसिक शांति के साथ शिक्षा में आज मजबूती आएगी। पढ़ाई बहुत अनुकूल है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय थोड़ा सा उठापटक वाला रहेगा। बिजनेस को लेकर के आपको थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को संवारने का प्रयास करिएगा। आज का दिन नौकरी में बने रहने के लिए मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति संवर जाएगी। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। आज का दिन दाम्पत्य जीवन में वृषभ राशि वाली महिलाओं को थोड़ा एग्रेशन पर नियंत्रण रखना पड़ेगा। लव लाइफ बहुत बेहतर है, परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, विवाह की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में वृषभ राशि वालों को आज माइग्रेन और डाइजेशन की दिक्कत हो सकती है। माँ शैलपुत्री को आज वृषभ राशि वाले क्या अर्पित करें प्रसाद स्वरूप? आज खोए की रबड़ी, दूध उबाल कर उसमें हरी इलायची डाल करके, मिश्री डालकर माँ को प्रसाद अर्पित करें वृषभ वाले, और माँ के मंत्रों का जाप करें।
शुभ रंग आज सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, दिनांक 22 मार्च, पढ़ाई आज बहुत अनुकूल है, शिक्षा में कहीं रुकावट नहीं है। व्यापार जबरदस्त, बिजनेस में उछाल है, आज रिस्क पॉजिटिव रहेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़े फैसले दिखा रहा है। प्राइवेट सेक्टर में अनुभूति अच्छी रहेंगी। गवर्नमेंट सेक्टर तनाव से मुक्ति का साधन बनेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा आज, बच्चों का साथ है, सानिध्य है। लव लाइफ बहुत अनुकूल आज हो सकता है अगर दोपहर के बाद की स्थिति को संभाल लेते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द और हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। मिथुन राशि वाले कोई मौसमी फल का जूस माँ को अर्पित करें प्रसाद रूप में। ऑरेंज का है, आंवले का है, कोई भी अनार का है। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, 22 मार्च, पढ़ाई में पूर्ण रूपेण लगेंगे, आज कुछ नया ग्रहण करने को मिलेगा। व्यापार में कुछ दिव्य अनुभूतियां होंगी। बिजनेस में किसी तरह का भी रिस्क आज सफलता जरूर देगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति आज डामाडोल है। नौकरी में बने रहने के लिए मेहनत करना पड़ेगा। कुछ स्थिति आपके हाथ से आज बिगड़ सकती है। सरकारी क्षेत्र अनुकूलता दिखाएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छे फल आज दे सकता है। दाम्पत्य जीवन में परिस्थितियां अनुकूल हो रही हैं। आज कोर्ट के बाहर सेटलमेंट का दिन कहा जा सकता है। कर्क वालों को विवादों में न पड़े तो बेहतर है। लव लाइफ परिस्थितियां थोड़ी प्रतिकूल है आज। मानसिक अशांति रहेगी। मित्रों का साथ लीजिएगा और समझ अपनी विकसित करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो डाइजेशन, आंख और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? माँ को प्रणाम करते हुए लाल सिंदूर माँ के चरणों में रख दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। सिंह राशि, थोड़े से परेशान नजर आएंगे। पढ़ाई कम हो पाएगी आज। परिवार में उठापटक की स्थिति रहेगी। व्यापार लेकिन अच्छा है। आज कुछ नया कर सकते हैं। नए आइडियाज़ पे वर्क करने का दिन आ गया है। दोस्तों की भी सुनना बेहतर रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में सिंह राशि वालों को आज तनाव मिल सकता है। प्रतिकूलताएं रहेंगी, चिंता बढ़ सकती है। सरकारी क्षेत्र को अगर आप समझ सकते हैं तो आप उसी के अनुसार काम बढ़ा दीजिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर अच्छा रहेगा, उत्तम फल की प्राप्ति होगी। दाम्पत्य जीवन थोड़ा तनाव दे रहा है। आज ससुराल से रिश्ते में कटुता हो सकती है।
पति की बात आज सिंह राशि वाली महिलाओं को कांटे की तरह चुभ सकती है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, किसी तरह की चिंता नहीं है। लव लाइफ में मजबूती के साथ आप कदम बढ़ा रहे हैं और वही आपके लिए ऊंचाई देगा। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? आज बैक से अगर आपको ज़्यादा समस्या है तो आज प्रसाद के रूप में माँ शैलपुत्री को सिंह राशि वाले अपने हाथों से कुछ खाने के लिए जैसे मौसमी फल आदि अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कन्या राशि चर्चा करते हैं। कन्या राशि वालों के लिए पढ़ाई में हर कदम पर कुछ बड़ी उपलब्धि है। व्यापार भी अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे मिलेंगे। आज अकस्मात धन प्राप्ति होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छे फैसले की स्थिति पैदा करेगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ दिव्य अनुभूतियां हैं। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए आज अच्छा परिणाम दे रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा। आज अनुकूलता के साथ आगे बढ़ेंगे। लव लाइफ की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो माइग्रेन और किडनी की समस्या आज रहेगी। कन्या राशि वाले क्या अर्पित करना है माँ को आज प्रसन्न करने के लिए? हरी इलायची के तीन दाने माँ के चरणों में प्रसाद स्वरूप रखिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत छप्पन। तुला राशि, अनुकूल अवसर है आज। पढ़ाई खूब अच्छी कर रहे हैं, शिक्षा में सुधार है, व्यापार में बेहतर परिणाम आज मिल जाएगा। आज निवेश का अनुकूल स्थिति है, निवेश कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को संवारने का प्रयास तेज करिएगा। स्पेशली खास तौर पर आज अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो अपने हाथों से कुछ आज निवेश कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में बेहतर अनुकूलता है। गवर्नमेंट सेक्टर में मेहनत का परिणाम अच्छा दिखेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है। आज स्थिति आपके अनुसार है। आज का दिन बच्चों के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। लव लाइफ में कुछ स्थितियां माइनस प्लस दिखाई दे रही हैं। लव लाइफ बहुत अनुकूल नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? ओम दुम दुर्गायै नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करते हुए मां के समक्ष घी का दीपक प्रज्वलित करें। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन हर कदम पर शुभ परिणाम देने वाला है। पढ़ाई बहुत अच्छी रहेगी, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार के लिए कुछ बड़े संकल्प आज हो सकते हैं।
प्राइवेट सेक्टर के लिए आज नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में उलझनों के समाप्त होने की स्थिति रहेगी। आज बॉस के साथ तालमेल अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत बेहतर है। पति पत्नी के बीच तनाव खत्म हो रहा है। लव लाइफ की स्थिति को संवारने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, पेट और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए आज वृश्चिक वालों को? आज माँ दुर्गा के समक्ष एक सरसों के तेल का दीपक और उसमें एक लौंग डाल दीजिएगा। ये आपको उपाय करना होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचास। धनुराशि, दिन बहुत अनुकूलता के साथ कदम बढ़ा रहा है। आज स्थितियां आपके अनुसार हैं। पढ़ाई में कुछ मजबूत परिणाम मिलेगा। व्यापार के लिए रिस्क लिया जा सकता है, थोड़ा सा संभल कर। दोस्तों की बात समझने में भलाई है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ अच्छा परिणाम दिखाएगा। नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को संवारने के लिए आज मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। आज कोर्ट के बाहर सेटलमेंट के लिए बात कर सकते हैं। लव लाइफ में इधर उधर की बातों से बाहर निकलिएगा और विवाह की चर्चा को अंजाम दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और दांतों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? ओम गंगणपतये नमः। भगवान गणेश का ध्यान करते हुए माँ शैलपुत्री के समक्ष एक केले का फल अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए आज डार्क ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पचपन। मकर राशि, उलझनों से बाहर निकलकर कुछ नई योजनाओं पर काम करने का दिन आज अच्छा है। शिक्षा पूर्ण हो रही है, मन प्रसन्न रहेगा। व्यापार के लिए आज रिस्क लेना आपके लिए परिणाम सुखद देगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ अच्छा हो रहा है। सरकारी क्षेत्र में तनाव मिल सकता है। आज मैरिड लाइफ के बीच किसी बाहरी का हस्तक्षेप दिखाई देता है। लव लाइफ आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज मकर राशि वालों को? मां शैलपुत्री के निमित्त लाल अड़हुल का पुष्प अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत तिरपन। कुंभ राशि, अवसर अच्छा है, जिसका अनुमान आपने लगाया था उसके अनुसार आज का दिन बीत रहा है। बहुत अनुकूल स्थिति के साथ कदम बढ़ाएंगे। शिक्षा बहुत बेहतर रहेगा। व्यापार में कुछ अनुकूलता आज स्वतः है। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ सकता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करिएगा। दाम्पत्य जीवन बहुत बेहतर है, परिणाम अच्छा रहेगा। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय के तौर पर कुंभ राशि वालों को आज मां शैलपुत्री के निमित्त एक लौंग प्रसाद रूप में अर्पित करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत साठ।
अंतिम राशि मीन। शिक्षा की पूर्णता आज आपके अनुसार हो जाएगी। पढ़ाई में रिजल्ट कुछ बेहतर आ रहे हैं। किसी नई योजना पे काम करने के लिए विद्यार्थियों के निमित्त दिन बहुत अच्छा है। व्यापार में स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, बिजनेस में कुछ गड़बड़ हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत बेहतर अनुकूलता देगा। सरकारी क्षेत्र में क्या पूछना है। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा संभल कर निर्णय लीजिएगा। लव लाइफ बहुत अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज माँ दुर्गा को प्रणाम करके ओम दुम दुर्गायै नमः इसका जाप करते हुए गंगा जल और हरी इलायची अर्पित करके और वही प्रसाद रूप में ग्रहण करिएगा माँ से। सुबह दोपहर शाम जो भी बनाएं आप। शुभ रंग आपके लिए आज डार्क ग्रीन, भाग्य प्रतिशत चौंसठ, सिक्सटी फोर। राशियों के बाद आइए जानते हैं आज का शुभ सक्सेस की। आज प्रातःकाल स्नान के बाद एक फूल सहित लौंग लेकर अपने सर से तीन बार उल्टा वारिए और निगल जाइए औषधि की तरह। अब चर्चा आज के भाग्याक्षर का, और उसके बाद बताएंगे कि आज रात में किस समय आप क्या मन्नत मांगें। वो खास प्रयोग आज सिर्फ राशिफल की इस प्रयोग में, और इसे आप किसी के साथ शेयर नहीं करेंगे बल्कि कार्यक्रम को शेयर करिएगा, क्योंकि यह तंत्र का प्रयोग रहेगा और तंत्र प्रयोग बताने से अपने असर को कम करता है, ऐसी मान्यता है तंत्र की दुनिया में। तो हम भी यही कहेंगे कि अगर किसी अपने को आप यह प्रयोग बताना चाहते हैं जो अभी हम बताने वाले हैं, तो कुछ मत करिए, आप इस वीडियो को बस उसके व्हाट्सएप पर, फेसबुक मैसेंजर पर, इंस्टाग्राम में, जहां चाहे शेयर कर दीजिएगा। तो आज कब उस मन्नत को हम मांगें और कैसे मांगें, इस पर हम पूरी जानकारी देने वाले हैं। बस थोड़ा सा इंतज़ार, पहले जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष, थ अक्षर वृषभ, द मिथुन, ग अक्षर कर्क, ख सिंह, भ अक्षर कन्या, च तुला, य अक्षर वृश्चिक, ह धनु, ग अक्षर मकर, वा कुंभ, च अक्षर मीन, झ। तो अब आइए जानकारी दे देते हैं आपको एक दिव्य समय की, जब आपको आज एक खास मन्नत मांगना है माँ शैलपुत्री से। वो कुंडली हम बताएंगे, वो मुहूर्त हम बताएंगे, वो समय हम बताएंगे, वो नवमांश हम बताएंगे, वो वे हम बताएंगे किस तरह से आपको मन्नत मांगना है और वो समय क्या रहेगा, रात के कितने बजकर कितने मिनट पर, लग्न क्या है और नवमांश क्या है और किस तरह से किस खास प्रयोग को हम आपको मंगवा रहे हैं, इसकी पूरी जानकारी अब आप देख लीजिएगा। हम आपको वो समय लिखवाने जा रहे हैं, वो कुंडली हम आपके दिमाग में बैठा रहे हैं, वो समय, वो कुंडली, वो लग्न, जब आप कुछ खास मांगेंगे माँ शैलपुत्री से, तो नोट कर लीजिएगा, वो समय रहेगा रात ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट, 11:39। ये टाइम नोट कर लीजिएगा। वृश्चिक लग्न का उदय रहेगा और कुंभ राशि का चंद्रमा और शनि चतुर्थ में स्वग्रही शश नामक योग बना रहे हैं। और पंचम भाव का बल देखिएगा। और ये जो समय हमने बताया है यह अपने आप में ऐतिहासिक है, क्योंकि तुला राशि का नवमांश भी रहेगा। ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से पाँच मिनट के अंदर में आप मन्नत मांगें। और आज का मन्नत रहेगा चतुर्थ और पंचम भाव से संबंधित। मां शैलपुत्री चतुर्थ भाव अर्थात शैल पर्वत राज की पुत्री के रूप में जानी जाती हैं। पर्वत अर्थात स्थायित्व, स्थायी स्थिरता, स्थिर लग्न में हमने मन्नत मंगवाया है। तर्क के साथ मैं बोल रहा हूं, तर्क है इसके पीछे। मकान, कर्ज और वाहन से संबंधित जो भी मांगना है। पंचम में बृहस्पति स्वग्रही हैं। शिक्षा, प्रेम, संतान से संबंधित जो मांगना है आप मांगिएगा। कैसे मांगना है ग्यारह बज के उनतालीस मिनट पर वो हम बता देते हैं। एक सादा कागज ले लीजिएगा, नोट कर लीजिए, बहुत स्थिरता के साथ बोल रहे हैं, अब मत कहिएगा कि लिख कर भी देना चाहिए था। इसको आप रिपीट सुनिए, दस बार सुन लीजिएगा, वीडियो है ना ये तो, तो रिपीट सुन लीजिए, यहाँ रोक दीजिए, फिर पीछे करिए, फिर सुनिए। एक सादा कागज ले लीजिएगा, एक मिट्टी का दिया, हम लिख के नहीं चला रहे हैं इसीलिए कि आप दो बार सुनिए, चार बार सुनिए। एक सादा कागज लीजिए, मिट्टी का दिया, उसमें लाल रंग का सिंदूर और देसी घी डालकर उसको सिंदूर को गीला कर लीजिए। और एक लौंग ले लीजिए, लौंग में पीछे की तरफ वाले भाग से उस सादे कागज पर इसी सिंदूर और घी की स्याही से लिखना है माँ से जो भी आप मन्नत चाहते हैं। संबंधित चतुर्थ और पंचम भाव हमने बताया, मकान है, वाहन है, कर्ज से मुक्ति है।
प्रेम है और शिक्षा है, संतान है। पंचम भाव बृहस्पति का जो हमने वृश्चिक लग्न लिया उसके आधार पर। कागज पर लिख करके इसको फोल्ड करिए, सिंदूर से वो गीला है, घी से, तो किसी पन्नी में, पॉलीपैक में, किसी या मोटी जगह पे रख के और अपने गद्दे के नीचे रखकर सो जाइए। प्रातः स्नान आदि के बाद इसे ले जाकर शिवलिंग पर चढ़ा दीजिएगा और अपना काम करिएगा। कल ब्रह्मचारिणी माँ से द्वितीय शक्ति से क्या मांगना है और कब कैसे मांगना है, कल वाले कार्यक्रम का इंतजार करिएगा। फिलहाल अब बात कर लेते हैं आज के आयुष्मान भव की। आज का आयुष्मान भव दिनांक 22 मार्च को पैदा हुए लोगों के लिए विशेष। दो पीपल के पौधे पश्चिम दिशा में लगा दें, दो लोगों को भोजन कराएं और 22 मार्च को जिसकी मैरिज एनिवर्सरी है, दो लोगों को शिक्षा में मदद करिए और दो कन्याओं के विवाह में मदद करिए, पति पत्नी मिलकर। आज के इस खास अंक में बस इतना ही। आज का सर्वबाधा शांति अनुष्ठान चल रहा है, कल वाले में क्या विशेष रहेगा इसकी जानकारी शिवम मिश्रा जी से आप लोग जरूर ले लीजिएगा और आप कल वाली बुकिंग आज रात तक करा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, श्री राधे।